हेलो एंड welcome. आज है थर्ड लेक्चर EONOMICS का। काफ़ी टाइम बाद हमने ये EONOMICS का लेक्चर आपके सामने लाया। रीज़न है हम थोड़े से बिजी हैं पेड कोर्सेज के साथ। आपने जो पहले दो लेक्चर्स पे रेस्पॉन्स दिया है, पसंद किया है आपने लेक्चर्स को, बहुत ही ज़बरदस्त अच्छा लगा है हमें, उसके लिए thanks. और सबसे बड़ी बात यह है कि एक भी नेगेटिव कमेंट मैंने अब तक अपने वीडियोस के नीचे नहीं देखा, जो कि बहुत ही ज़्यादा, उसके लिए मैं कहूँगा शुक्रिया आपके लिए कि आप पसंद करते हो हमारे वीडियोस। तो आज इस लेक्चर में हम देखेंगे नॉमिनल GDP, रियल GDP क्या होता है, नेशनल इनकम या GDP बढ़ने का मतलब ग्रोथ रेट बढ़ना होता है कि नहीं होता है, स्लो डाउन रिसेशन डिप्रेशन क्या होता है, GDP डिफ्लेटर क्या होता है, ठीक है। और उसके बाद हम इसी लेक्चर में देखेंगे फैक्टर कॉस्ट, MARKET PRICE क्या होता है, GDP में ही क्यों वर्ल्ड इकोनॉमीज को कंपेयर किया जाता है, GDP क्यों अच्छा मेजर मानते हैं वर्ल्ड इकोनॉमीज को कंपेयर करने के लिए, अच्छा डॉलर में ही क्यों हाँ GDP को आ, किया जाता है कैलकुलेट, <clears throat> और क्या रिलेशनशिप है GDP और GNP के दरमियान। पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था GDP, GNP, NDP, NNP और पर कैपिटा इनकम क्या होता है। ये सारे हैं नेशनल इनकम के फॉर्म्स, ये हमने देखा था पुराने लेक्चर में। और हाँ, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले एक बात और कहना चाहूंगा। आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि व्हाट्सएप पे और टेलीग्राम चैनल पे बोलते हैं सर पेड कोर्स ज्वाइन करना है, पेड कोर्स ज्वाइन करना है। हमारी तरफ से आपको अभी कोई रेस्पॉन्स नहीं मिल रहा है काफ़ी दिनों से, उसके लिए सॉरी, क्योंकि हम पेड कोर्स अभी नहीं लेना चाहते जब तक हमारे जो पुराने तीन पेड कोर्सेज चल रहे हैं वो जब तक खत्म ना हो जाए। एक तो खत्म हो गया, अब दो रह गए हैं, वो जब तक खत्म ना हो जाए। हम नए पेड कोर्सेज तब तक नहीं लेना चाहते हैं, पहले वो खत्म हो जाए उसके बाद आपको हम लेंगे, ठीक है। तो आप टेंशन मत ही लीजिए, आपको रेस्पॉन्स नहीं मिल रहा है हमारी तरफ से, उसके लिए सॉरी, लेकिन मिलेगा, आप इंतजार कीजिए, सात दस दिन आप इंतजार कीजिए, आपको मिलेगा रेस्पॉन्स हमारी तरफ से। और हाँ, हमारा व्हाट्सएप नंबर जो कोचिंग सेंटर का है वो मैं डिस्क्रिप्शन में और नीचे कमेंट सेक्शन में दे दूंगा। और टेलीग्राम चैनल को भी आप ज्वाइन कीजिए, आपको पता है वहां पे हम फ्री मटी-, फ्री मटेरियल देते हैं, फ्री बुक्स देते हैं, फ्री वीडियोस भी आपको कई तरह के sir, teachers, sorry sir, teachers के मिलेंगे आपको वहां पे। अब चलते हैं हम आज के लेक्चर की तरफ। देख लीजिए GDP और GNP में क्या रिलेशनशिप है। वैसे एक लाइन में हम पहले समझेंगे ये क्या है। GDP gross domestic product, domestic boundary के अंदर कितने पैसे कमाए, चाहे नेशनल्स ने कमाए या फॉरेनर ने कमाए एक साल में। GNP gross national product, national, nationals ने कितने पैसे कमाए एक साल में, चाहे बाउंड्री के अंदर कमाए या बाउंड्री के बाहर कमाए, सीएसओ कैलकुलेट करता है ये। ये मैंने आपको पुराने लेक्चर में समझाया है बहुत ही अच्छे से। इसी GDP को आप माइनस करोगे वेयर एंड टेयर का खर्चा, डेप्रिसिएशन, वहां पे निकलेगा नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट।
इसी जीएनपी को आप माइनस करोगे वेयर एंड टीयर का खर्चा, डेप्रिसिएशन, वहां पे निकलेगा नेट, नेट नेशनल प्रोडक्ट। ये जो आपके सामने नेट नेशनल प्रोडक्ट है, इसी को बोलते हैं purest form of national income. और इसी purest form of national income को जब आप डिवाइड करते हो total population of the country, अगर कंट्री की बात करते हैं तो, तो उस टाइम निकलता है per capita income of the country, PCI. ये हमने पिछले लेक्चर्स में पढ़ाया आपको, सेकंड लेक्चर में। अब आज के इस थर्ड लेक्चर में हम पढ़ने जा रहे हैं रिलेशनशिप बिटवीन GDP GNP. आपके सामने ये रिलेशनशिप है, लेकिन मुझे पता है आपको मैथमेटिक्स से डर लगता है, हम आपको वैसे नहीं बड़े प्यार से समझाएंगे, ठीक है? ओके, कहानी के अंदाज में देख लीजिए। ये कंट्री है, हाँ सर मान लिया कंट्री है इंडिया। हमारे इंडिया से नेशनल्स बाहर जाते हैं काम करने, हाँ भाई ठीक है जाते हैं नेशनल्स, जो कि जीएनपी में हम कैलकुलेट करते हैं। लेकिन वो नेशनल्स अपनी कमाई घर भेजते हैं, ठीक है ठीक है ठीक है। हमारी कंट्री में फॉरेनर भी होते हैं ना, जो कि GDP में आते हैं फॉरेनर, पैसे उनके, वो फॉरेनर अपनी कमाई घर भेजते होंगे तो हमारी कंट्री से पैसे जाते हैं फॉरेनर की वजह से, हमारी कंट्री में पैसे आते हैं नेशनल की वजह से। ठीक है, इतना तो आपने समझ लिया। अब हम चलेंगे आगे। जो नेशनल अपने घर पैसे भेजता है उसको बोलते हैं factor income from abroad, from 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 abroad, पैसे आ रहे हैं। जो फॉरेनर हमारी कंट्री से पैसे घर भेज रहा है उसको बोलते हैं factor income to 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 abroad, क्योंकि पैसे जा रहे हैं। ठीक है, कभी कभी आप देखोगे factor income received from abroad, factor income paid to abroad, किसी किसी बुक पे देखोगे तो वो अलग अलग बात है, कोई बात नहीं, ज्यादातर factor income from abroad, factor income to abroad है, सिंपल है। ठीक है, ओके। अब जो पैसे आ रहे हैं और पैसे जा रहे हैं उनका माइनस जब हम करते हैं, नेट देखते हैं कितने आए माइनस कितने गए, उसी को बोलते हैं net factor income from abroad. जब आप इसको माइनस करते हो, डिफरेंस निकालते हो, कितने पैसे आए माइनस कितने पैसे गए, ठीक है, सिंपल है। लेकिन सर ये फैक्टर इनकम क्या है? Income to abroad, income from abroad तो ठीक, फैक्टर क्यों? देखो एक्चुअली आपने ये लेक्चर नहीं पढ़ा, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के लिए जो पैसे मिलते हैं उनको बोलते हैं फैक्टर पेमेंट्स या फैक्टर इनकम। जैसे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, और उसके लिए फैक्टर इनकम है rent, wages, interest, profit, respectively की बात कर रहा हूं। लेकिन जो मैंने एक मिनट में अभी आपको बोला ना, आपको शायद समझ में नहीं आया होगा, पता है मुझे, क्योंकि आपको अगर नहीं पता है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या है, फैक्टर इनकम, फैक्टर पेमेंट्स जिनको हम बोलते हैं वो क्या है, तो वो सब आपके दिमाग से ऊपर चला गया होगा शायद कुछ बच्चों के। तो आप टेंशन मत ही लीजिए ना, फैक्टर इनकम को मैं बड़े प्यार से आपको समझाऊंगा। जब हम फैक्टर इनकम पढ़ेंगे टू सेक्टर इकोनॉमी की, थ्री सेक्टर इकोनॉमी की, फोर सेक्टर इकोनॉमी की, हर एक चीज क्लियर हम आपको करेंगे। इतना ही समझो भाई, फैक्टर इनकम का मतलब होता है अभी रेंट से पैसे कमाना, वेजेस से पैसे कमाना, इंटरेस्ट से पैसे कमाना, प्रॉफिट से पैसे कमाना। बस अभी के लिए इतना समझो, या इतना भी मत समझो अभी, बस इतना ही समझो पैसे जो आ रहे हैं फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड, पैसे जो जा रहे हैं कंट्री से फॉरेनर की वजह से, फैक्टर इनकम टू अब्रॉड, ठीक है, फ्रॉम और टू सिंपल है ना। और जो पैसे आ रहे हैं माइनस जो पैसे जा रहे हैं उनको बोलते हैं net factor income from abroad. वही तो नीचे लिखा है भाई, डरना नहीं इसको, इससे डरना नहीं। Net factor income from abroad क्या होता है? पैसे जो आए माइनस पैसे जो चले गए कंट्री से। पैसे आते हैं नेशनल की वजह से, पैसे जाते हैं फॉरेनर की वजह से। बहुत ही सिंपल है। ओके ओके ओके, अब हम समझेंगे। अब बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, दिमाग खोलो भाई, बहुत इंटरेस्टिंग है। देखो और एक बात, इंटरेस्टिंग से पहले और एक बात, net factor income from abroad जो है ना, उसमें बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे net compensation to employees, net retained earnings, net property income. देखो किसी किसी बुक में लिखा है नेट जो पैसे आ रहे हैं माइनस जो जा रहे हैं उसको बोलते हैं net property income from abroad. वो गलत है भाई, उस बुक को आप साइड में रखो, हमारा लेक्चर देखो पहले और रिसर्च करो कौन सही बोल रहा है, उन बुक्स पे मत जाइए, इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन मेरे लिहाज से। नेट फैक्टर इनकम को to abroad, to, from, sorry, net factor income बोलना चाहिए या net factor income from abroad बोलना चाहिए। नेट प्रॉपर्टी इनकम या नेट इनकम प्रॉपर्टी सही नहीं है, क्योंकि नेट फैक्टर इनकम में तीन चीजें आती हैं, net retained earnings, net compensation to employees, net income property from abroad, ये सारी चीजें आती हैं। तो जहां जहां बुक पे लिखा है नेट प्रॉपर्टी इनकम उसको काट लीजिए, इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन है, ठीक है। हमें वो आगे देखेंगे हम जब हम आपको यूपीएससी या केएस के लिए पढ़ाएंगे, नेट फैक्टर इनकम के अंदर क्या होता है वो भी हम आपको समझाएंगे, ठीक है। अच्छा, आसान भाषा में, चलो इस compensation, retained earning, income, property को साइड में रख के आसान भाषा में इतना समझाऊं मैं आपको। पैसे जो आ रहे हैं और पैसे जा रहे हैं, आसान भाषा की बात कर रहा हूं, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज की मैं बात कर रहा हूं फिलहाल। पैसे जो आ रहे हैं और जो जा रहे हैं पैसे, उनमें जो देखा गया net factor income from abroad जो देखा गया वो इंडिया के लिए नेगेटिव है। कैसे है आगे देखेंगे हम, अभी ऐसे ही रुको और वहीं पे मैं आपको समझाऊंगा। Remittances, interest on external loans और एक्सटर्नल ग्रांट्स क्या है। फिलहाल इतना ही तो आपने समझा, पैसे आएंगे माइनस पैसे जाएंगे, उसको बोलते हैं net factor income from abroad. इतना ही समझा ना, गुड। मैं चाहता हूं कि आप इतना ही समझो अभी, मैं तो चाहता ही हूं कि आप इतना ही समझो। ओके, चलिए आगे चलते हैं।
ये जो जीएनपी है जो आपने देखा ऊपर, ये बराबर होता है GDP के ही। अगर आप GDP को जोड़ोगे, यही net factor income from abroad. समझो इस बात को, समझो इस बात को। जीएनपी के मतलब, जीएनपी मतलब नेशनल्स की कमाई, जो कंट्री के अंदर हो या कंट्री के बाहर हो, नेशनल्स जीएनपी। जीएनपी होता है GDP ही, बाउंड्री ही, बस अगर आप इससे फॉरेनर हटाओ और नेशनल के पैसे जोड़ो, उसी को बोलते हैं net factor income from abroad. या आप ऐसे समझो, जीएनपी होता है GDP ही, बस अगर आप GDP को जोड़ो, पैसे जो आए माइनस पैसे जो गए कंट्री से, मतलब कि net factor income from abroad अगर आप इसको जोड़ो, ठीक है, तो जीएनपी होता है GDP plus net factor income from abroad. देख लीजिए आप इस बात को, समझ लीजिए आप इसको, ये इक्वेशन समझ आ गई ना आपको, ठीक है। अब आप समझ लीजिए, ये इंडिया के केस में इक्वेशन ही चेंज होती है, सिर्फ इंडिया नहीं, पाकिस्तान के केस में, बांग्लादेश के केस में, श्रीलंका के केस में, म्यांमार, हमारे जितने भी नेबरिंग कंट्रीज हैं ना, उन सब के केस में लगभग ये इक्वेशन ही चेंज हो जाती है और इक्वेशन बन जाती है ये। ऐसा क्या होता है समझाऊंगा मैं। ये जो net factor income from abroad, ये कभी जीरो भी हो सकता है, कभी नेगेटिव भी हो सकता है, कभी पॉजिटिव भी हो सकता है, और इंडिया और बाकी नेबरिंग कंट्रीज के मामले में ये नेगेटिव है। कैसे पॉजिटिव नेगेटिव जीरो सर, कैसे कैसे कैसे? देखो, पैसे आ रहे हैं हमारी कंट्री में दस रुपए फॉर एग्जांपल, लेकिन हमारी कंट्री से फॉरेनर की वजह से पैसे जा रहे हैं बीस रुपए। मुझे बताओ आप, net factor income from abroad negative होगा, पॉजिटिव होगा कि जीरो होगा? Sir factor income from abroad दस रुपए है, चलो दस रुपए minus factor income to abroad है बीस रुपए, दस माइनस बीस कितना होता है सर? वो होता है माइनस टेन। निकला ना net factor income from abroad minus में, और इंडिया के केस में माइनस ही है। इंडिया के केस में net factor income from abroad minus ही है। क्यों? क्योंकि इंडिया के केस में पैसे कम आ रहे हैं, सिर्फ दस रुपए एग्जाम्पल, पैसे ज्यादा जा रहे हैं बीस रुपए एग्जाम्पल। तो इंडिया और बाकी नेबरिंग के कंट्रीज के केस में फैक्टर इनकम टू अब्रॉड ज्यादा है, पैसे ज्यादा कंट्री से जा रहे हैं, इसलिए नेगेटिव में आता है ये, ठीक है, आपके सामने ये इक्वेशन या रिलेशन। अब sir factor income, net factor income zero कब हो सकता है? भाई जब ये इसके बराबर हो, जितने पैसे आए दस रुपए और जितने पैसे गए दस रुपए, मान लीजिए एग्जाम्पल वो बराबर हो, दस माइनस दस जीरो होता है ना, निकल गया जीरो। और ये बहुत रेयर है, निकलता नहीं आसानी से जीरो। अच्छा, net factor income from abroad positive कब होगा? पॉजिटिव तो नॉर्मल कंडीशंस में यही होगा जो आपके सामने रिलेशनशिप है। क्या पैसे आएंगे ज्यादा कंट्री में, मान लो बीस रुपए, पैसे जाएंगे कंट्री से कम, मान लो दस रुपए, बीस माइनस दस कितना होता है ना, दस होता है ना, तो दस निकला ना पॉजिटिव। ठीक है, समझ गए आप, समझ गए आप। इंडिया के केस में बाहर से पैसे आ रहे हैं कम, यहां से पैसे जा रहे हैं ज्यादा, तभी तो net factor income from abroad minus है।
जो कि दिखा रहा है GDP है ग्रेटर देन जीएनपी। अब ये कैसे दिखा रहा है? मैथमेटिक्स वालों को तो इक्वेशन से ही समझ आया होगा, लेकिन मुझे पता है बहुत सारे इक्वेशन से मैथ से डरते हैं ना। तो GDP ग्रेटर देन जीएनपी क्यों है कंट्री में? क्योंकि मैंने अभी बोला फॉरेनर पैसे ज्यादा कमा रहे हैं, वो ज्यादा भेज रहे हैं, नेशनल कम भेज रहे हैं पैसे, नेशनल कम भेज रहे हैं तो कम ही पैसे कमा रहे हैं, GDP कम, जीएनपी कम होगा। फॉरेनर ज्यादा पैसे कमा रहे हैं, ज्यादा ही भेज रहे हैं, ज्यादा पैसे कमा रहे हैं, कंट्री के अंदर GDP ज्यादा ही होगा। इसीलिए मैंने बोला GDP ग्रेटर देन जीएनपी। अब जिनको मैथ समझ में आता है वो इक्वेशन से ही अंदाजा लगा सकते हैं दूर से। हाँ भाई, GDP greater than GNP in case of India, in case of India normally हमेशा से रहता है GDP ग्रेटर देन जीएनपी, क्योंकि यहां पे डोमेस्टिक टेरिटरी में ज्यादा पैसे कमाए जाते हैं, वो फॉरेनर कमाते हैं और वही पैसे बाहर भेजते हैं इंडिया से, तभी नेगेटिव में आता है क्योंकि बाहर पैसे ज्यादा भेजे जाते हैं। समझ आ रहा ना? बहुत ही सबसे मुश्किल है यही समझना। उसके बाद ये फैक्टर और नॉमिनल GDP ये बहुत आसान है, सबसे मुश्किल है यही समझना, ठीक है, ओके। अब और उसके बाद हम आगे चलते हैं। सर कभी-कभी क्या ये और, और, और एक बात, कभी अगर आए ना जीएनपी किसके बराबर है, आपको यही इक्वेशन लिखनी है। अगर सवाल होगा इन केस ऑफ इंडिया तब आपको ये लिखना है, ये स्पेशल केस है, आपको ज्यादा दिमाग नहीं चलाना एग्जाम में। भाई एग्जाम में होगा जीएनपी किसके बराबर है, आपको बस ये लिखना है GDP प्लस एनएफआई। अगर फिर होगा इन केस ऑफ इंडिया क्या होता है एनएफआई, वो नेगेटिव के पॉजिटिव, वो स्पेशल केस है, लेकिन इक्वेशन ये है, एग्जाम में आपको ये लिखना है। अगर एग्जामिनर पूछे in case of India, examiner पूछे एनएफआई नेगेटिव है कि पॉजिटिव, तब जाके आप ये वाली इक्वेशन को टिक दीजिएगा। ओके, मेन इक्वेशन पे आते हैं। जीएनपी GDP के बराबर हो सकता है क्या कभी? हाँ भाई हो सकता है ना, अगर ये वाला पोर्शन जीरो हो, एनएफआई जीरो, वही मैंने नीचे समझा आपको। जीएनपी बराबर हो सकता है GDP के कब? जब पैसा जो आएगा और पैसा जो जाएगा वो बराबर हो, मतलब एनएफआई जीरो हो। और या जब क्लोज्ड इकोनॉमी हो। क्लोज्ड इकोनॉमी क्या होता है? कंट्री से कोई एक्सपोर्ट या इंपोर्ट नहीं होगा, कंट्री से कोई बाहर नेशनल नहीं जाएगा सर्विस देने के लिए, या कंट्री से क-, अंदर कोई फॉरेनर नहीं आएगा सर्विस देने के लिए, मतलब कोई गुड्स एंड सर्विस का इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं होगा, कंट्री के अंदर सिर्फ नेशनल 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 होंगे, तब भी जीएनपी बराबर है GDP के। क्यों? क्योंकि जीएनपी क्या होता है? नेशनल्स की इनकम, वो तो कंट्री के अंदर ही है ना, वो तो GDP आएगा। जीएनपी क्या होता है? नेशनल्स की इनकम, तो निकालिए, चार ने-, पांच नेशनल्स हैं उनकी इनकम निकालिए। GDP क्या होता है? कंट्री के अंदर की इनकम, और वहां पे तो सिर्फ नेशनल्स है ना, तो वही नेशनल्स आए थे ना अभी जीएनपी में, तो GDP बराबर होता है जीएनपी की मैं in case of closed economy या in case of NFI equal to zero. NFI कब होगा इक्वल टू जीरो? जब हाँ, पैसे आएंगे जाएंगे होंगे बराबर। <laughs> चलिए अब हम पढ़ेंगे आगे। देख लीजिए GDP जो है वो 2019 के हिसाब से 2.9 ट्रिलियन डॉलर देखा गया इंडिया का। आगे ही देखेंगे अब 2020 में क्या है, आएगा अब जल्दी। सर GDP में ही क्यों पैसे ज्यादा वर्ल्ड कंपेयर करता है, वर्ल्ड इकोनॉमीज कंपेयर क्यों, कंपैरेटिव एनालिसिस करने के लिए सिर्फ GDP क्यों लेते हैं, रीजन है उसके लिए। और डॉलर ही क्यों? देखो डॉलर इजी है, डॉलर इसलिए क्योंकि डॉलर है world accept, internationally accepted currencies, ठीक है। डॉलर वर्ल्ड में कंपेयर करने के लिए एक कंट्री को दूसरे कंट्री के साथ डॉलर में ही किया जाता है कैलकुलेशन, डॉलर में ही इंटरनेशनल ट्रेड होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, ओके। इसीलिए सर अब GDP ही क्यों कंपेरेटिव एनालिसिस के लिए, वर्ल्ड इकोनॉमीज को कंपेयर करने के लिए लिया जाता है? सबसे अच्छा तो एनएनपी है, purest form of national income, country की रियल सिचुएशन यही दिखाता है, नेशनल्स की बात यही करता है, वो भी डेप्रिसिएशन को हटा के। फिर भी GDP ही क्यों लिया जाता है, रीजन है। सबसे पहले रीजन हम यहां पे देखेंगे, ये नेट और नेट को देखेंगे। देखो नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट क्या होता है, डेप्रिसिएशन को हटा के। नेट नेशनल प्रोडक्ट क्या होता है, इसके डेप्रिसिएशन को हटा के। लेकिन हर एक कंट्री में डेप्रिसिएशन वैल्यू अलग अलग गवर्नमेंट देता है अपने हिसाब से, उस इसलिए हर एक कंट्री का वैल्यू डिस्टॉर्टेड होता है। डेप्रिसिएशन का वैल्यू अलग देंगे, वेयर एंड टेयर का खर्चा अलग अलग देगा गवर्नमेंट अलग अलग कंट्री में, तो थोड़ा सा ये नेट वाला वर्ल्ड इकोनॉमीज में कंपेयर करने के लिए इस्तेमाल नहीं होता, क्योंकि हर एक कंट्री अलग अलग देती है, तो कंपेयर कैसे होगा? कंपेयर करने के लिए सेम होना चाहिए सब कुछ। अच्छा सर जीएनपी क्यों नहीं, सिर्फ GDP क्यों क्यों? देखो क्यों जीएनपी इसलिए नहीं क्योंकि अगर हम जीएनपी की बात करें, सिर्फ नेशनल्स की बात करें, नेशनल्स की बात करें, नेशनल्स की बात करें, नेशनल्स की बात करें, तो कभी-कभी कंट्री में कोई पैसा कुछ कमाता ही नहीं, बाहर नेशनल बहुत ज्यादा पैसे लाते हैं कंट्री में। और कैसे आते हैं कंट्री में पैसे, ये भी तो मैं भूल गया अभी बोलना। रेमिटेंसेस क्या होता है, external grants, interest on external, बताऊंगा अभी, बताऊंगा अभी। जो बाहर पैसे भेजते हैं, बहुत ज्यादा पैसे भेजते हैं, हो सकता है कंट्री कोई काम ही ना करे, सारा पैसे बाहर से ही आता हो, नेशनल से ही आता हो, इसलिए नेशनल्स वाला प्रोडक्ट अच्छी तरह नहीं है। हमको देखना है कंट्री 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 के अंदर क्या हुआ, बाउंड्री के अंदर क्या हुआ, इसीलिए GDP को अच्छा मेजर माना, माना जाता है। और भी कुछ रीजंस है, आगे हम देखेंगे जब हम पढ़ेंगे इंटरनेशनल ट्रेड या एक्सचेंज रेट्स और बाकी चीजें हम जब देखेंगे। और एक बात जो मैंने भूल गया अभी बोलना, देखो बाहर से पैसा आता है, फॉरेन पैसे भेज, भेजेगा अपने घर, जो पैसे आएंगे जाएंगे उसको बोलते हैं net factor income from abroad. मैंने बोला था आसान भाषा में कुछ समझाऊंगा, वो क्या था देखो आसान चीज से समझो आप। फॉर एग्जाम्पल हमारे कंट्री से जो बाहर काम करते हैं ना, वो अपने घर पैसे भेजते हैं ना, उसको बोलते हैं रेमिटेंसेस।
फॉरेनर भी घर भेजेगा पैसा अपने, उसको बोलते हैं रेमिटेंसेस। इनके माइनस को बोलते हैं नेट रेमिटेंसेस। तो नेट फैक्टर इनकम में नेट रेमिटेंसेस आते हैं, ठीक है, रेमिटेंसेस या बोलो नेट रेमिटेंसेस, ओके। उसके बाद एक्सटर्नल लोन्स भी देते हैं एंड उसके ऊपर interest. For example, for example India ने लोन लिया, लोन लिया, इंटरेस्ट देना पड़ेगा, इंटरेस्ट। और मैं आपको बताऊं, इंडिया को सबसे ज्यादा इंटरेस्ट देना पड़ता है, इंडिया से सबसे ज्यादा पैसे कंट्री से जाते हैं इंटरेस्ट की वजह से, क्योंकि बहुत ज्यादा लोन ले चुका है इंडिया, ठीक है। तीसरा है एक्सटर्नल ग्रांट्स, कोई ग्रांट देगा, बाहर से कोई ग्रांट देगा, ग्रांट मतलब पता है क्या होता है, ऐसे ही पैसे देगा एड के लिए, ऐसे ही, या इंडिया, इंडिया भी दे सकता है ग्रांट। अच्छा, ज्यादा ग्रांट आते हैं कि ज्यादा ग्रांट इंडिया देता है, ज्यादा ग्रांट्स आते हैं तो इंडिया पॉजिटिव है इस मामले में। अच्छा, ज्यादा रिमिटेंसेस आते हैं कि ज्यादा रिमिटेंसेस जाते हैं, ज्यादा रिमिटेंसेस आते हैं तो इंडिया पॉजिटिव है रिमिटेंसेस के मामले में। लेकिन वो दोनों पॉजिटिव बहुत कम पड़ जाते हैं जब करते हैं बात एक्सटर्नल लोन्स की। इंडिया बहुत ही ज्यादा लोन ले चुका है और इंटरेस्ट चुका रहा है, इतना ज्यादा इंटरेस्ट चुका रहा है, उस केस में इंडिया नेगेटिव है। लेकिन नेगेटिव इतना भारी है इंटरेस्ट के वजह से कि सारा सारा एनएफआई नेगेटिव पड़ जाता है। अब अगर ये सवाल है इंडिया के केस में एनएफआई नेगेटिव क्यों है, क्यों पैसे बहुत ज्यादा बाहर जाते हैं, याद रखना पैसे बहुत ज्यादा बाहर जाते हैं, रीजन है, मेन रीजन है एक्सटर्नल लोन्स पे जो इंटरेस्ट है ना इंडिया चुका रहा है, इंटरेस्ट इतना ज्यादा लोन लिया है कि इंटरेस्ट चुकाते चुकाते अब भी नहीं खत्म हो जाता है। मतलब इन, इंडिया चला गया कह सकते हो डेबिट में, ठीक है, क्या बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं उसको, आ, debit trap, sorry <laughs> debit trap में, ओके। तो पढ़ेंगे हम आगे यार, ये बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही सारी इसमें बातें हैं जो मैं, मुझे नहीं लगता मुझे यहाँ पे कहनी चाहिए, बस इतना ही जान लो इंडिया नेगेटिव में इसलिए है क्योंकि वो loan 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 लिया है, ज्यादा इंटरेस्ट चुकाना पड़ेगा ना, ओके। उसके बाद हम पढ़ेंगे, कितना टाइम हो, ओ my God 20 minute, मुझे लगता है आगे हम देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में ये करंट प्राइस और सॉरी रियल और नॉमिनल, लेकिन अभी हम देखेंगे ये, ठीक है, बहुत ही आसान तरीके में देखेंगे, बहुत ही आसान है ये। देखो GDP एट फैक्टर कॉस्ट और GDP एट मार्केट प्राइस क्या होता है, हम ज्यादातर GDP के रिलेटेड ही अब देख लेंगे। ऐसा नहीं है कि NDP at factor cost, NDP at market price नहीं होता, होता है। GNP factor cost market price, NNP factor cost market price निकाल सकते हो, टेंशन नहीं है। लेकिन अभी हम पढ़ेंगे GDP एट मार्केट प्राइस और GDP एट फैक्टर कॉस्ट क्या होता है, और सेम टू सेम बाकी भी है, सेम टू सेम, कोई फर्क ज्यादा नहीं है। देख लो, देख लीजिए। अगर ये एक फैक्ट्री है, मान लीजिए आपके सामने ये एक फैक्ट्री है, मान लिया सर, मान लिया फैक्ट्री है, और ये मार्केट है सर, मान लिया मार्केट है, ठीक है। और आपकी एग्जांपल ही देता हूं मैं, फैक्ट्री में आपने एक गाड़ी बनाई, बना ली गाड़ी सौ रुपए की, सौ रुपए की गाड़ी आपने बनाई, आप मालिक हो, फैक्ट्री में सौ रुपए की गाड़ी बन गई, ठीक है।
अब जब यही गाड़ी मार्केट में जाती है, यही सेम टू सेम गाड़ी मार्केट में जाती है, तो वो सौ रुपए की नहीं एक सौ बीस रुपए की बन जाती है। ये बीस रुपए ऐड हो गए, ये क्या है? और जो आपने सौ रुपए देखे मार्क सॉरी फैक्ट्री में, उस गाड़ी का कॉस्ट, उसको बोलते हैं फैक्टर कॉस्ट, या कभी आप बोल सकते हो फैक्टर प्राइस भी। बहुत सारी किताबें लिखती है फैक्टर प्राइस भी, ऐसा कोई मसला नहीं है। रमेश सिंह ब्यूटीफुल किताब है, वो भी लिखती है फैक्टर प्राइस। और जो मार्केट में इसका प्राइस है या कॉस्ट है, प्राइस है ज्यादातर आप बोल प्राइस है, उसको बोलते हैं MARKET PRICE। ठीक है, सौ रुपए को बोलेंगे फैक्टर कॉस्ट, एक सौ बीस रुपए को बोलेंगे MARKET PRICE। सिंपल सी बात है, ठीक है। लेकिन सर ऐसा क्या हुआ, फैक्टर में, फैक्ट्री में फैक्टर कॉस्ट सौ रुपए था, फिर प्राइस हो गया एक सौ बीस, सौ से एक सौ बीस क्यों चला गया? रीजन है गवर्नमेंट। याद रख लीजिए, गवर्नमेंट पैसा लेता है इस गाड़ी पे, वो चढ़ाएगा इनडायरेक्ट टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है? जब गवर्नमेंट टैक्स लगाए आप पे, जो आपकी फैक्ट्री है आप पे गवर्नमेंट ने टैक्स लगाया, लेकिन आप ये खुद नहीं दोगे, जिस कस्टमर ने मार्केट में आपसे गाड़ी ले ली उससे वो टैक्स आप ले लोगे, उसी को बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। गवर्नमेंट लगाता है इस बंदे पे टैक्स, लेकिन ये इस बंदे की गुड्स एंड सर्विस पे गवर्नमेंट लगाता है टैक्स, लेकिन ये बंदा खुद नहीं देता। अगर ये खुद देता तो वो डायरेक्ट टैक्स बन जाता, ये बंदा खुद नहीं देगा। जो कस्टमर इस बंदे के पास आता है गाड़ी वाली लेने या कोई सामान, उस बंदे से ये पैसा लेता है, गवर्नमेंट को देता है। उस बंदे से पैसे लेता है, गवर्नमेंट को देता है। गवर्नमेंट ने इस पे ऊपर टैक्स लगाया था, लेकिन पे किया दूसरे बंदे ने टैक्स, इसी को बोलते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। जल्दी जल्दी में मैंने समझा इनडायरेक्ट टैक्स, क्योंकि मुझे उम्मीद है आप सबको ये आता होगा, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने इस गाड़ी पे लगाया इनडायरेक्ट टैक्स। सामान पे हमेशा इनडायरेक्ट टैक्स ही लगता है, तभी तो जीएसटी इनडायरेक्ट टैक्स है। इनकम पे हमेशा डायरेक्ट टैक्स लगता है, इनकम पे हमेशा डायरेक्ट टैक्स लगता है, तभी तो इनकम टैक्स डायरेक्ट टैक्स है। टैक्सेस में मैं थोड़ा सा घुस गया, भूल जाए इस सबको। गवर्नमेंट ने सौ रुपए के ऊपर तीस रुपए लगाए, तो एक सौ तीस रुपए की गाड़ी लगनी चाहिए। सर एक सौ बीस ही क्यों है? क्योंकि गवर्नमेंट कभी-कभी लोगों को, लोगों को जो यहाँ पे लोग हैं, गाड़ी जो खरीदेंगे, कस्टमर है, उनको सब्सिडी भी देता है। सब्सिडी क्या होता है? जो गवर्नमेंट देगा पैसा। टैक्सेस क्या होता है? जो गवर्नमेंट लेगा पैसा। गवर्नमेंट लेगा पैसा क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट को अपने काम चलाने हैं। गवर्नमेंट देगा सब्सिडी क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट चाहता है कि लोग ये गाड़ी खरीदे, लोगों को इस गाड़ी का फायदा हो जाए, लोगों को एक सौ तीस के बदले एक सौ बीस ही देने पड़ेंगे। जो फैक्ट्री की में गाड़ी है उसमें थोड़ा सा अपलिफ्टमेंट हो जाए फैक्ट्री का, बहुत सारे रीजन है। क्यों? क्योंकि शायद ये गाड़ी ज्यादा गैसेस, ज्यादा ये जो है ना, ये इमिट नहीं करती गैस, डिजास्टर गैसेस, या आप बोल सकते हो, ठीक है।
पोल्यूशन नहीं करती, ये ज्यादा पेट्रोल ज्यादा खर्च नहीं करती, इसलिए गवर्नमेंट चाहता है कि लोग यही गाड़ी ले लें। ऐसा कुछ करने के लिए। या लोगों के पास पैसे नहीं हैं गाड़ी खरीदने के लिए, लोगों के पास, चलो गाड़ी तो अलग है, ये गैस भी हो सकता है गाड़ी के बदले, लोगों के पास गैस खरीदने के पैसे नहीं है, लोगों के पास बेसिक नेसेसिटीज ऑफ लाइफ नहीं मिल रहे हैं, तब जाके गवर्नमेंट थोड़े से पैसे लोगों की वजह से देगा फैक्ट्री को, उसी को बोलते हैं सब्सिडी। समझ आ रहा है ना? ओके, गवर्नमेंट लेगा तीस रुपए, एक सौ तीस हो गया, फिर एक सौ बीस ही क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट देगा दस रुपए, इसलिए एक सौ तीस से एक सौ बीस खर्चा बन जाता है। समझ आया ना? चलिए समझ आ गया। सौ रुपए plus thirty rupees minus ten rupees equal to होता है वन हंड्रेड वन ट्वेंटी रुपीज। समझ आया ना? इसी सौ रुपए को बोलते हैं factor cost, thirty rupees indirect taxes, दस रुपए सब्सिडीज माइनस हो जाएंगे, इससे माइनस मैंने लिखा है, और one hundred twenty rupees market price. वही इक्वेशन नीचे समझ में आई आपको कैसे बनी, factor cost plus factor cost plus indirect tax minus subsidies is equal to market price. Indirect tax minus subsidies को बोलते हैं net indirect tax, net indirect tax, तभी जाके आपके सामने इक्वेशन ये बनती है। Factor cost, sorry factor cost, यहां पे भी factor cost, indirect tax minus subsidies, उसके बदले net indirect tax is equal to market price is equal to market price. Simple सी बात है। ऐसे भी अगर किसी को मैथ नहीं समझ, ऐसे भी वो सोच सकते हैं आंखें बंद करके, फैक्ट्री में कोई सामान था उस पर गवर्नमेंट लगाता है प्लस इनडायरेक्ट टैक्स, लेकिन गवर्नमेंट देता है सब्सिडीज माइनस सब्सिडीज इक्वल, तो फिर बनता है वो मार्केट में असली प्राइस 120। ऐसे दिमाग में रख सकता है, वो निकाल सकता है इक्वेशन खुद ही। ये जो आप चेंज करोगे थोड़ा सा इसको, ये मैंने ऊपर यही लिखा, मुझे पता है आपको मैथ से डर लगता होगा, ये मैंने ऊपर यही लिखा क्योंकि जब मैं ऑफलाइन कोचिंग पढ़ाता हूँ या जहां जहां मैंने पढ़ा तो आर्ट्स के बच्चे बहुत डर, डरते हैं, मेडिकल वालों को तो टेंशन नहीं है, लेकिन आर्ट्स वाले बच्चे हैं जिनका मैथ नहीं रह चुका है। देखो market price is equal to net indirect tax plus factor cost, इसको आप लिख सकते हो, बस मैंने मार्केट प्राइस इधर डाला, ये वाला इधर डाला, बात खत्म, सिंपल सी बात है। ओके, आपके सामने इक्वेशन है। और क्या ये market price equal to factor cost हो सकता है? हाँ, जब नेट इनडायरेक्ट टैक्स जीरो हो। वो कब जीरो होगा? जब सब्सिडीज और इनडायरेक्ट टैक्स बराबर हो, और वो कभी नहीं हो सकते क्योंकि गवर्नमेंट जितना पैसा टैक्सेस में ले उतना ही सब्सिडीज में दे, ऐसा कहाँ होगा भाई, ऐसा बहुत कम, ऐसे चांसेस ही नहीं है, क्या कम चांसेस है। अब आप मुझे बताएं, जो central statistical organisation CSO calculate करेगा नेशनल इनकम या GDP या कोई भी एनडीपी, कुछ भी, कोई भी, कोई भी चीज, देखो एक बात बोलूंगा, अभी मैंने बोला GDP कौन पढ़ेंगे, अगर आपको पढ़ना है GDP एट मार्केट प्राइसेस तो आप लिखो यहां पे GDP एट मार्केट प्राइसेस, फिर GDP at market prices यहां पे डालो, फिर वो है बराबर GDP at factor cost plus net indirect taxes. अगर आपको जानना है जीएनपी एट मार्केट प्राइस, तो जीएनपी एट मार्केट प्राइस यहां पे डालो, बस यहां पे भी फिर जीएनपी ही डालना है, वो है बराबर GNP at factor cost plus net indirect tax. NNP at market price किसके बराबर है? NNP at market price is equal to NNP at factor cost he, NNP ही डालना है। तो समझ आया ना? लेकिन चलो ज्यादा GDP लेते हैं, लास्ट में ये समझाना है मुझे आपको कि बेहतरीन कौन है, फैक्टर कॉस्ट की मार्केट प्राइस, बेहतर कौन है आपके लिहाज से? सीएसओ ने कैलकुलेट किया मार्केट प्राइस भी फैक्टर कॉस्ट भी, बेहतर है फैक्टर कॉस्ट, क्योंकि हर एक कंट्री में अलग अलग इनडायरेक्ट टैक्सेस का रेट है, अलग अलग सब्सिडीज देते हैं, किसी जगह सब्सिडीज देते ही नहीं, जहां पे सब्सिडीज नहीं देते वहां पे सिर्फ इनडायरेक्ट टैक्स होगा, सब्सिडी जीरो होगा। तो हर एक कंट्री में अलग अलग सिस्टम है, इसलिए ये कंपैरेटिव एनालिसिस के लिए ठीक नहीं है market price. Factor cost real growth दिखाएगा, रियल कंपैरेटिव एनालिसिस करेगा कंट्रीज का GDP कंपेयर करने के लिए GDP एट फैक्टर कॉस्ट ज्यादा बेहतर माना जाता है वर्ल्ड इकोनॉमीज को कंपेयर करने के लिए। इसी फैक्टर कॉस्ट बुक कभी कभी फैक्टर प्राइस भी बोलते हैं, कभी कभी प्रोडक्शन कॉस्ट भी बोलते हैं, क्योंकि ये फैक्टर कॉस्ट जो है ना, हाँ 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 एक बात किसी किसी को दिमाग में होगा, सर गाड़ी जब मार्केट में चली गई ना तो गाड़ी का ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा होगा, शायद आ, जो आ, जिसने गाड़ी बनाई वो ज्यादा प्रॉफिट मांगता होगा। अरे नहीं, फैक्टर कॉस्ट पता है क्या होता है? सारा कॉस्ट, चाहे मजदूरों को जो वेजेस मिलेगा, अगर लैंड ली है फैक्ट्री के लिए तो उसके लिए रेंट देना पड़ेगा, अगर पैसा लिया है किसी से तो इंटरेस्ट देना पड़ेगा, वो कैपिटल मतलब इंटरेस्ट चुकाना पड़ेगा, इंटरेस्ट चुकाना पड़ेगा लोन के ऊपर। खुद जो पैसे कमा रहा है जिसकी फैक्ट्री एंटरप्रेन्योर, वो खुद भी प्रॉफिट काटेगा, सबको मिला के फैक्टर कॉस्ट बन जाता है, सारा खर्चा मिला के, रॉ मटेरियल का खर्चा मिला के, सब कुछ मिला के फैक्टर कॉस्ट। ऐसा नहीं समझना फैक्टर कॉस्ट मतलब कुछ और कॉस्ट होगा ना, ऐसा नहीं है, समझ आया ना? मेरे हिसाब से आपको सब कुछ समझ में आ गया। मैं थक गया और रोज़ा भी रखा है, अभी रोज़ा अभी पहुंच गया, तीस मिनट भी हो गए। अब हम आपको नेक्स्ट लेक्चर में समझाएंगे ये GDP, अभी आएगा, अभी आएगा, बस आज ही आएगा, एक दो घंटे में। अब कहाँ, ये तो थोड़ा ही है। ये नॉमिनल GDP, रियल GDP क्या होता है, एक खूबसूरत कहानी से समझाऊंगा। इतना टफ ये नहीं है जितना आपने ऊपर समझा। ऊपर क्या समझ नहीं आया नीचे कमेंट करो, मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में जो अभी एक दो घंटे में आएगा समझा दूंगा, ठीक है, ओके। और हाँ एक बात और <laughs> मुझे हर एक, हर मतलब हर एक टाइम के बाद मुझे याद आती है कोई ना कोई बात बोलनी है मुझे आपको। और एक बात, पहले पहले जो आपके कमेंट होते होंगे ना वीडियोस पे, सवाल आपके, वो हम नेक्स्ट वीडियोस में लाते जाएंगे। जैसे पहले जो 10 15 20 कमेंट आपके होते होंगे ना, वो उनके जवाब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में देता जाऊंगा, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो बनेगा तब तक शायद आपके 15-20 कमेंट आएंगे, आपके सवाल आएंगे, और आपके सवाल हम लाएंगे, उनके जवाब हम लाएंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो नेक्स्ट होगा उस वीडियो के बाद। Okay bye.